नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने channel health tips in hindi में। दोस्तों, आज का हमारा ये वीडियो उन डायबिटीज पुरुषों के लिए है जिनको की संतान प्राप्ति में दिक्कतें आती हैं। आज मैं आपको बताऊंगी कुछ ऐसे टिप्स जिनसे आपकी प्रजनन क्षमता भी मजबूत होगी और संतान की प्राप्ति भी होगी। दोस्तों, डायबिटीज़ के बारे में सभी ने सुना होगा कि ये एक साइलेंट किलर के समान है जो शरीर को खोखला बना देती है और फिर सारी बीमारियों से शरीर घिर जाता है। आजकल के दिनों में कई युवाओं को भी डायबिटीज हो रही है। ऐसे में उनसे क्या उम्मीद की जाए कि वो एक बीमार शरीर से एक और शरीर को पनपा सकते हैं। इन दिनों पुरुषों को लेकर कई डायबिटीज कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं जो उन्हें जागरूक और सतर्क बनाते हैं। डायबिटीज पेशेंट को अपने ऊपर एक्स्ट्रा ध्यान देने की जरूरत होती है। आज हम आपको ऐसे कुछ टिप्स के बारे में बताने जा रहे हैं जिससे पुरुष की प्रजनन क्षमता मजबूत होगी और संतान की प्राप्ति भी। नंबर एक, हेल्दी डाइट। यदि किसी पुरुष को डायबिटीज हो गई है और वह संतान प्राप्ति की इच्छा रखता है तो उसे अपनी डाइट पर विशेष ध्यान रखना चाहिए। इस तरह से आप प्रेगनेंसी को प्लान कर सकते हैं। नंबर दो, उच्च तापमान को अवॉइड करें। जिन पुरुषों को डायबिटीज हो वो उच्च तापमान वाले स्थानों पर ना जाएं। इससे उनके स्पर्म कम होते हैं और प्रेगनेंसी पर प्रभाव पड़ सकता है। यानी कि इंटरकोर्स करने के बाद भी प्रॉपर स्पर्म न पहुंच पाने के कारण भ्रूण नहीं बन पाता। नंबर तीन, भावनात्मक समर्थन। डायबिटीज से ग्रसित पुरुष में लिबिडो की कमी हो जाती है जिसकी वजह से प्रेगनेंसी प्रभावित होती है। ऐसे पुरुषों को अपने पार्टनर से खुलकर बात करनी चाहिए और अपनी काउंसलिंग करवानी चाहिए ताकि वो संतान प्राप्त कर सके। नंबर चार, थकान का उपाय। डायबिटीज से ग्रसित पुरुषों को थकान बहुत जल्दी होती है। ऐसे में इंटरकोर्स के दौरान थकान हो जाती है और पुरुष लास्ट चरण तक पहुंचने से पहले ही स्खलित हो जाता है या हो ही नहीं पाता। ऐसे में थकान को दूर और बॉडी को बूस्ट करने के लिए पुरुषों को स्पेशली कुछ करना चाहिए। नंबर पाँच, हार्मोन्स को बैलेंस करना। डायबिटीज़ के दौरान शरीर में इंसुलिन का स्तर कम हो जाता है और इस वजह से कई लोगों को भोजन करने से पहले इंसुलिन का इंजेक्शन भी देना पड़ता है। इंसुलिन कम होने की वजह से अन्य प्रोडक्टिव हार्मोन पर भी असर पड़ता है। ऐसे में आपको हर दो से चार महीने में प्रॉपर चेकअप करवाते रहना चाहिए और उसका ट्रीटमेंट भी करवाना चाहिए। नंबर छः, व्यायाम करें। डायबिटिक पुरुषों को आराम करना चाहिए। इससे भी ज़्यादा ज़रूरी है कि वो व्यायाम करें। व्यायाम करने से आधी समस्या अपने आप ही समाप्त हो जाती है, साथ ही प्रजनन की क्षमता भी बढ़ती है। नंबर सात, मेडिकल सपोर्ट।
डायबिटीज की वजह से कई बार अन्य कई बड़ी समस्याएं भी उभर कर आ जाती है, जिनमें से स्खलन या स्वपन दोष भी एक दिक्कत हो सकती है। ऐसे में ब्लेडर पर असर पड़ने के कारण ऐसा होता है। इसके लिए मरीज को डॉक्टर से सही सलाह लेनी चाहिए। नंबर आठ, एंटीऑक्सीडेंट रिच फूड। डायबिटीज से ग्रसित पुरुषों को एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर भोजन या फूड सामग्री का सेवन करना चाहिए। इससे उनके शरीर में ब्लड शुगर का लेवल संतुलित हो जाएगा और फ्री रेडिकल्स भी बैलेंस हो जाएंगे। अगर कोई जेनेटिक समस्या होगी तो वो भी दूर हो जाएगी, साथ ही स्पर्म क्वालिटी भी अच्छी होगी। तो दोस्तों, ये थे कुछ खास टिप्स डायबिटीज पुरुषों के लिए अपनी प्रजनन क्षमता बढ़ाने और बच्चे की प्राप्ति के लिए। आपको आज की जानकारी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट कर ज़रूर बताएं। हम आप तक ऐसी ही नई और बेहतरीन जानकारियाँ पहुँचा सकें, इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। हम आपसे जल्दी ही मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखें, खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद।